हलो बेटे कैमें तुसी सारे ठीक हो ना बेटे मैं थोड़ी रेनु मैं ते मैं थोड़ा वेलकम कर दियां अपनी एकनॉमिक सी क्लास देविच ते स्कूल दे यूट्यूब चैनल दे स्मार्ट स्कूल ते बेटे थोनु याद होड़ा है कि मैं थोनु लास्ट वीडियो जड़ी अप्लोड कीती सी ओसी एकनॉमिक रिफॉर्म सिंस 1991 यानि कि 1990 में तो जड़ी आर्थिक सुदार होई सी इंदिया देवेच न्यू एकनॉमिक पॉलसी जड़ी सी ओ एंटर्टेन होई सी इंदिया देव जड़ी आर्थिक सुदार होई सी इंदिया देवेच न्यूमिक पॉलसी जड़ी आर्थिक सुदार होई सी इंदिया देवेच न्यूमिक पॉलसी जड़ी आर्थिक सुदार होई सी इंदिया देवेच न्यूमिक पॉलसी जड़ी इंटर्ड्यूस होई इंदिया देवेच चुरता ओर समय जड़ी LPQ दी जगा थी इंदिया देवेचो लपीजी आगी सी LPG दा मतलब थान दस्या सी मैं लिब्रलाइजेशन, प्राइबिटाइजेशन ते ग्लोबलाइजेशन उमीद कर दियां कि थान याद होएगा तुसी वीडियो ज़रूर एंड तक वाच किती होएगी जो मैं थान वाज समझाण है मैं डिरेक्टली अपना टॉपिक स्टार्ट करन जा रही है मैं प्रीवेश वीडियो दे विच्चों कुछ भी थान होन दसन नहीं जा रही अगर थाड़े विच्चों कोई आज न्यूँ है जीने हाजे तक उस वीडियो नूँ वाच नहीं किता तब बेटे प्लीज पहला हो वीडियो वाच कर लिया जे देन तुसी ये वीडियो नूँ वाच कर लिया जे समझन दे लई ओके बेटे तब तुसी फटाफट मेरा काम करो कि चैनल सब्सक्राइब करो ते वीडियो नूँ लाइक करो ते मैं थानू करवानिया अपना आईदा टॉपिक जो की है गया बेटे लिब्रिलाइजेशन चलो तब फिर आपा कर दिया लिब्रिलाइजेशन यानि के उधारी कर दूपिर मैं थानू में दसना चाहूंगी कि 1991 दे वे चो जड़े साधी उस सम्में दे प्राइम मिनिस्टर सी पीवी नर्सी माराओ जी तो उस सम्में अपने फाइन्स मिनिस्टर सी डॉक्टर मनमोहन सेंग जी जड़े कि प्राइम मिनिस्टर भी रहे इंडिया दे तो अनू पता है न कि ओ एकनॉमिक्स दे जड़े डॉक्टरेट है प्रधान मंतरी मनमोहन सेंग जी तो उनना ने जड़े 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 अधर बेचा से लिघ्डाइजेशन गलोबरायजेशन अजा सी अधो बीटे लिखरी पाड़ते ट्me है जी बीटें अबलब लीभरलाईजेशन यानी उधारी पर दोला कि मतलब नंच्छा में उधारी सपहर Celt कट फ्रीव करनें तोल कि लिब्र मतलब है कि गर्ममेंट जड़ीसी और उदार होगी लिब्रल होगी सी उन्हें सारी यहंद टर्मस ते कंडीशनस Noon Boss तो समस्ज़ना है तो ओह गा है कि गर्ममेंट गर्ममेंट काट कर दे ने दैटसल जे तो सी मतलब इस चीज़नों अग्गे कॉंटिन्यू करके समझना चांदे हो ता माइन्द वेच की कंसेप्ट लाएके चलोंगे कि जदो गर्मेंट जड़िया वो ट्रेड ते यानि वपार ते इंडरस्ट्री ते बैंकिंग सिस्टम ते पूंजी ते इनन सारे आंदे वेच अपना कंट्रोल है या इंट्रफेरंस है वो कट कार देंदिया ता समझलो ओ ननों लिब्रल कार देंदिया सौखा कार देंदिया वपार दिया शर्ता उत्पादन दिया शर्ता नों सौखा कार दिया तो अन्नों की कहन दिया लिब्रलाइजेशन कहन दिया है तो अन्नों मेरे इस नू बहुत ही त्यानल सुनना पैन हो सक्दा तुसी ऐस चीज नू हो सक्दा अंडरस्टेंड ना करो तुसी वीडियो नू रिपीटर्ली टू टाइम्स देख्या जे हां जी ता उधारी करन्दा की मतलब है सरकार द्वारा लगाए गई डाइरेक्ट यानि पर्तक यां पौतिक नियंतरनातों अर्थवस्था दी मुक्ती यानि के लिब्रलाइजेशन ऑफ दा इकानमी मीन्स तू फ्री इट फ्राम डाइरेक्ट और फीजिकल कंट्रोल इंपोस्ट बाई दा गवर्मेंट की गवर्मेंट ने जिड़े वी कंट्रोल या जो वी मतलब कंट्रोलिंग कीती होई हुंदी है उत्पादन दे जड़े खेतरां दे उपर ता उना तो मुक्ती ही की है यह लिब्रलाइजेशन है तक ना 91 तो पहला सरकार ने अर्थवस्था दे कई परकार देने अंतरन लगाई सी केड़े केड़े थानू इनना ता याद है ना कि मैं थानू क्या सी कि 1947 तो बाद जड़ी इंडियन गर्मेंट सी उनने रिस्क क्यों नी सी लिया आम लोकान तो आम लोकानों ज़ादा इन्वाल्व करन दा अब पार जया उत्पादन दे वेच हर सेक्टर ते गर्मेंट ने क्यों रख्या सी क्योंकि वानन इन्टी ए तक गुलाम रहें तो बाद गर्मेंट चड़ी सी इंडियन गर्मेंट और इसक नहीं लाना चांदी सी इसकरकि हरे खेतर दे उपर अपना अपना कंट्रोल रख्या हुया सी लेकिन ज़ों फिर गर्मेंट सेक्टर दी जड़ी आर्थिक संकट वेच फास गया, 1991-1999 वेच इंडिया, ता अपनों अपना पुरा गोल्ड हो थे रखना प्या, ता उनना सारियां चीजां तो सबक लेंदे होई, ए देख्या गया, ए सिख्या गया, कि इस तरीके देनाल तरक्की दी गती जड़ी है, हो तेज नहीं किती जा सक दी, that's why बेटे, लिब्रलाइजेशन वरगी पॉलसी आई, ता की किता गया, जिवें उद्योगी के लाइसेंस विववस्था, मतलब अगे की सीगा, भी अपनों हरकम करन दे लाइसेंस लेना पायांदा सी, वस्तुआ ते, कीमत यां विती नियंतर्ण, भी गर्मेंट निय थे अधिन, आईात लाइसेंस, जे बारो कोई समान मंगाना है, तो उदे लाइवी लाइसेंस सी, विदेशी मुद्रा नियंतर्ण, विदेशी मुद्रा भी डॉलर, ठीक है, जे आपा हम बारला समान मंगाना, तो दे ले पेमन ता डॉलर च करनी पहन लिया, लेकिन उदे वी गर्मंट दा कंट्रोल सी, जेडे बहुत वड़े कराने सी गे वपारी कराने, जे में होन भी है गया, यानि वड़ियां फैमिलीज जेडे याने फैमिलीज दा कंट्रोल बहुत वड़े वपारी कुदमा दे उपर, ता उना दे निवेश्दे प्रतिबंद ए सार्यां जासी ओसमें नियंत्रन सीगा ता सिरकार ने ए अन्बव कीता कि इना नियंत्रना दे कारण अर्थ वस्थाच कई कमिया पैदा हो गियाने उद्मिया द्वारा नमे उद्योगानू स्थापित करण दी प्रवर्तिते बुरा परबाप्या देखो जे एनने जादा कंट्रोल होंगे न या इनने जादा इंटरफेरंस होंदी है गार्मन दी जे हर चीज ले लाइसेंस लेना पैंदा सी या पुछना पैंदा सी या अपनी मर्जिनल प्रड़क्शन नो जादा नहीं सी कार सक्दे इनने जड़े नेगेटिव एफेक्ट पैंदा प्या मतलब उत्पादन दे उपर उद्मी जड़े नवे उद्योगान उस्थापित करन बारे सोच भी नहीं सक्दे सी मतलब बुरा परबाप्या इरे फालस वरूपव मतलब थोन में अलड़ी दस्या कि कुरॉप्शन वरगी चीज पैदा होगी सी कमाने वेच देरी होन लगी सी प्रफॉर्मेंस जड़ी सी यो सेक्टरस दी वदिया नई सी तेर्थ वस्ता दी आर्थिक जड़ी तरक्की दीदार सी यो बहुत कट होगी सी कॉस्ट बहुत जादा बाद चुकी सी इनना सारी यां गल्ला करके जड़े इनना सारी चीज यां तो मुक्ती दवानी सी इस करके लिब्रलाइजेशन जड़ी या हो लेकिया नदी गए सी तब फेर आर्थिक सुदार इस मानता ते दारीत है कि सरकारी नियंतरन दी बजाए कि गवर्मेंट दा कंट्रोल ना होए वोदी बजाए बजार शक्तियां अर्थ ववस्ता दा उचित मारक दर्शन कार सकदिया हन मैं था नुआ गाल ना ऐस तरह समझवाना चाओंगी कि देखो जदो तक एक बच्चे दे उपर मतलब पेरेंट्स दा कंट्रोल होन्दा जिनना को पेरेंट्स दो नो सखा सकते सखांदिया लेकिन अट लास्ट देड़ा बच्चा है उननों खोद दे डिशिजन, खोद लैने पैन दिया उनना अपने खोद देखणा होन्दा कि मैं की करना की नहीं करना की मेरे लिए सही है की मेरे लिए गलता एक हम मैं किन्नी मातराज करा तर सेमी गले थे है पहला government guide करती से उद्योगानों की करना है की नहीं करना किन्ना उत्पादन करना है ठीक है किड़ी चीज उत्पादन करना है कित्थे वेचन है कित्थे नहीं वेचना प्रा किन यह चीज दी ता इस तरीक के देनाल मलग गर्मन ने यह रिलाइस की ता कि जड़े दुनिया दे पौर सारे मुल कह हो जिए कोरिया थाइलैंड सिंगपूर जिनना ने लिप्रिलाइजेशन देनाल जड़ी है गिया तरक्की किती है गिया आर्थिक विकास किता है गया तु उसी मतलब ये समझोगे कि गम्मेंड जड़े फालतूदे कंट्रोल सी न उद्यों गांते या उत पादन खेतर दे उपर उनना नू सौखा कार दिता गया खतम कार दिता गया ठीक है फालतूदी जड़ी इंटरफेरेंस सी गम्मेंड या डिसीजन मेकिंग पार जड़ी सी दूर याद रखने हैं चलो मैं था उन्हों बिल्कुल टॉपिक दे आंट ची दस्तूँगी प्रतिबंद क्यों लगाए गया सी गे वाले लेकिन तुसी एथे लिब्रलाइजेशन ना मतलब की समझना है बस की इजी कार देना कि से वी कामनों सौखा कार देना ते अब अगे पढ़ना है कि लिब्राइशमल ल्हाइं वास्तोए या उदारी करन वास्ते जब्रें ने क्लचे अपना यसी चलो फिर पढ़ दे आं हां जी बैटे तन्स लिब्रलाइशंला क्लिखुर मैय चाना व्ывать कि इसी या मैठट किसी त्स framework को लें आज अपुलिशन औफ इन्डॉस्ट्रियन लसेंसिंग एज रिसेंसिंग की हैं कोई विश्वा लाइसन्स लेना पॉइंदा है लाइसन्स लेना पेंदा है तिदी एक मुख विशेष्टा नियंत्रित अर्थ ववस्था दे स्थान ते उदार्था दी निती अपनान दी है देखो वर्ड्स लिटल बिट हो सकता है कि थान थोड़े डिफिकल लगन लेकिन अंडरस्टेंडिंग करो मतलब समझने तुसी कि जड़ी न्यू एकनॉमिक प पॉलिसी जड़िया पुनानिया यानि कंट्रोल नी लिब्रल हो जाने है हुन तक पारद्दा निजी खेतर एक कठोर लाइसेंस पर नाली देया दी इनकाम कार रहा सी यानि की सीगा कि जदो पहला 1990 तो पहला 1990 तो पहला जड़ी साइड प्राइवेट सेक्टर सी ना उन्द सीमा तक लाइसेंस दे होर जड़े रिस्टिक्शन सी ना उन्हानों खतम कार देता गया ता 1990 नमीद योग पॉलसी देवेच सिरफ रफ फाइव इंडस्ट्रीज चढ़ दिया उन फाइव इंडस्ट्रीज नो चढ़ के बाकी सारे यान दे लाइसेंस खतम कार देता गया ब पादन होंदा है उद्योगी कि 204 ते खतर ना कर सायल यानि के है गया तो तुसी फर्स्ट पॉइंट लिब्रलाइजेशन करने कि गम्मेड ने लिब्रलाइजेशन लेके और वास्ते फर्स्ट काम की किता कि लाइसेंस जड़ा सी ना उसनों खतम कार देता सिरफ फाइव इंडस्ट्री चड़ी है जिनना विच लाइसेंस दी लोट सी बाक क्योंकि हुण मालो मैं द्योग खोलन है मैंनों लाइसेंस लेन दी लोडनी हैगी ते मैं अपना उत्पादन फड़ा फड़ शुरू कार सकती है नहीं ता फिर मैंनों लाइसेंस लेना पैड़ा है मैंनों चक्कर लोने पैड़े कि कहने दफ्तरा दे ते हो सकदा मैंनों ला प्रड़क्शन चीडिया हो जादा कार सकती है गिया ओके बेटे चलो फिर हुन नेक्स पॉइंट कर दिया हां जी बेटे ता सेकिंड होर की उपा किता गया सी लिप्रलाइजेशन वेच सेकिंड पॉइंट है कंसेशन फ्रॉम मोनापलीज एक्ट यानि के एक अधिकारी कनून चुट एक अधिकार की हुन दा एक जणे अधिकार के सेवी काम दे उकते 1991 तो पहला की हुन दा सी जिनना कंपणियां दी संपत्ती 100 क्रोड तो जादा हो जान दी यानि जिनना दी नेट वर्थ जड़ी सी ना 100 क्रोड तो जादा हुन दी सी उन्दानों MRTP firm कोशिद कार देत जान दा सी ते उन्ना दे बड़े प्रतिबांद सी पता है कि एक क्यों हुन दा सी कि सो क्रोड तो जादा ना दी संपत्ती हो गिया नेट वर्थ हो गिया एदा मतलब है कंट्रोल ना कार लान के से ओस चीज दे उत्पाधन ते कली मुनापली ना हो जे ना दी एक अधिकार जे क्योंकि एक अधिकार इजेड़ा अपनी मान मर्जीनल कीमत वसूल सकता है ना ता सरकार जड़ी सी हो इना चीजां तो बचना चांदी सी लेकिन 1991 तो बाद ए चीजनों खतम कार देता गया उस तो पहला की सी गा कि जे कोई भी डिसीजन लेना होंदा सी ना इन सो क्रोड जिना दि नेट वर्थ हो जान दी सी तो उन्हानों गौर्ब्मेंट तो परमिशन लेनी पान दी सी अधे निवेश नू वदान वास्ते विस्थार करन वास्ते कंपनी वदान वास्ते लेकिन होन ऐसा नहीं है यह 91 तो लेके ऐस तरह नहीं रिया होन जड़ी आ एक कंपनिया पूरा विस्थार सक्ति जिनने मर्ज कर च दिया ने वेस्टि आप दा रिचेस्ट मैन आफ वर्ल्ड है गया ता एशिया दा रिचेस्ट परसन है अमोकेशाम बानी एदा मतलब है जे करो नुए इजाज़त मिली जिननी मर्जी इन्वेस्टमेंट करन दी ता ता ही आज इस पोजीशन ते पहुंच है ना हो येस ता 1991 दे वेच एक ए सुध कार किता गया भी कोई भी वड़ी कंपनी कराना जेड़ा है उन्नों किसे भी चीज दे लई जड़ी है पसरकार तो परमिशन नहीं लेनी पैनी और जिनना मर्जी इन्वेस्टमेंट कार सकतेने सौ क्रोड तो ज़्यादा लई भी ठीक है लेकिन इते एक गल जरूर जाद र दनाए गई है की साथे कोई इन्जस्टिस ना होवे य 민त क attack है की जानुग माल वेच जा रही होए नहीं कोई गल नहीं है की तैंटे कोई harulin कराना झाल है कौई भी कंपाधन कणन करण दी डं़ी या किना मर्ज सी carry है जिड. bought it एक अधिकारीक नो उन्तों छोट कि पहला तहीं हुंदा सी कि एना कंपनियानों MRTP फरम कोशिद कर देता जान दा जिना नेट वर्स वाकरोड तो जादा हुंदी सी बट नौ एट्स ना लाइक दाट बेटे चलो फिर नेक्स्ट पॉइंट कार जी बेटे ता नेक्स्ट है गय जिनना अमर्जी अपनी कंपनी नो एक्सपैंड कार सक दियाने ते जिनना अमर्जी उतपादन बदा आ सक दियाने तो नमे क्या कि पहला नो परमिशन लेनी पहेंदी सी कि उतपादन करिये किन ना करिये जिनना नो कोटा निर्दार्थ होया हुंदा सी ना उतपादन दा उ अपना विस्थार ते उत्पादन करन दी अजाद्धी में लगी होई है तो इसलिए उन्ना नू किसे तरा विसरकार तो कोई मंजूरी लें दी लोड नहीं पैंदी है गी गी लिब्रलाइजेशन तो पहला किसी बेटे फुराणी नीति दे इनकी सी लाइसेंस दे समय सरकार वल्लों उत्पादन समरत्था दी अधिक्तम सीमा निर्दा आर्थ कार देती जान दी सी पाव की होया कि गौर्मेंट पहला ही निर्दा आर्थ कार दें दी सी कि तुसी अपनी क मेंगर कि यह इस बादकाव वे आपार दी में आंगर दे लैसक दे ओर देख सक पर जांगर है पिस टारिक्शन मेंगर देना ता मतलब इस्तरिक्के देनाल प्रडक्शन जडिया और एक्स्पैंड वी काड़ सकतियां कम्पनियां ते जिन्ना मर्जूत पादन कालवी सकतियां ता मतलब उत्पादन वदो अंदेली हर हीला किता गया अपस्पैंट सेक्टर नू सर्कार ने ज़्यादा इप्पोर्टक्शन कारें आंजिए खरेंग और याकम्पनी धोके पादन प्रडक्शन मर्जूत पै। तब फेर उते कम नहीं हो सकता तब गर्वर्मेंट इस करके लिब्रल होगी सी उस तो बाद पॉइंट आजान दा बेटे पुझी गत्पदार था दे अयाद दी चूट फ्रीडम टू इंपोर्ट कैपिटल गुड्स कैपिटल गुड्स की हों दियां बेटे कैपिटल गुड्स मतलब मशीना उत्पादन कारन दे लहीं मशीना दी लोड सी ता होन सरकार ने इजाज़त देती द्योगानों के ओ जड़े आयाद मतलब इंपोर्ट कार सकतेने फॉरेंड कांट्रीज तो मशीना आयाद कार सकतेने देखो इंडियन महाल जड़ा सी ओ बार ली जड़ी मार्किट है उन्दे वेच्चो दी बराबरी नहीं कार सकता क्योंकि कार सकता सी क्यों क्योंकि उत्पादन दी टेकनोलजी जड़ी सी ओ इन्नी गुड्ड नहीं सी ता इस करके सरकार ने एजाज़त देती कर्मेंड ने एज परमिशन देती प्राइवेट सेक्टर नो के ओ फौरं तो गुड्ड पाव मशीना आयाद कार सकतेने उत्थोदिया मशीना देना अर उत्पादन कार सकतेने ताके उत्पादन भी वदिया होवे ते उत्पादन दी क्वाल्टी दा वदिया होवे ते बार जड़ा मार्किट है ओधे वेच्छ ओ माल जड़ा वेख सके ता एस खार के आधुनिकी करण करण वास ते एक तरीका होया है ना कि सौखा करता कि जड़ी मशीन मंगाणिया तुसी मंगवा सकते हो जी बेटे ते नेक्स्ट आजान दा फ्रीरम टू इंपोर्ट टेकनोलजी अल्मोस्ट सेम जी घल लिया आजान दिया उन्दे वेच्छ सीगा है कि मशीन ना मंगा सकते हो बारो एदे वेच किया तकनीक दी आयाद दी चूट तकनीक मतलब टेकनोलजी फॉरन दी टेकनोलजी जेडी है गिया उन्हों सिखना ता नमी आर्थिक निती वेच आदुनिकी करन उत्षा देन लई हाई टेकनीक दे प्रियोग करन ते जोर दिता गया जिनने वी सान्व्राइज इंड स्ट्रीज़ियां लगिनियां सी अर्थात कंप्यूटर एलेक्ट्रोनिक्स इना द्योगा नों विक्सित करने ता नों बता होगा कि 1969 दे वेच वैसे इंटरनेट आ चुका सी फॉरन कंट्रीज दे वेच 1969 यानि मेरे बर्थ तो भी पहला दा नेट आया हुए है लेकिन तु मतलब कंप्यूटर टे एलेक्ट्रोनिक्स वरगे जडए दियोगा ने सनरा इन्स इनस आज्टि आज दे समय दे ता इनना नों बारों इंपोर्ट करन दी इजाजत दे द ति गई इलेक्ट्रोनिक्स द्योगानों विक्सित करना है जे करता पार्ति द्योगानों नवी तकनीक उपलब्द क्रॉन दे लई दे उदेशनाल नवी द्योगनीती वेचे शामल किता गया कि बारों तुसी एस टेकनोलजी नू इंपोर्ट कार सकते हो कि जे इंडिया चे डेवल्प नहीं हो रही तो तुसी बारों इंपोर्ट कार सकते हो ठीक है बेटे मनों तकनीक नू याद करन दी छोड़ देती ते पुंजी गात वस्तुआनों भी मशीन ना भी मंगा सकते हो ते टेकनोलजी भी मंगा सकते हो जड़े तुसी वर्ड भोल द इसने ना ओना दे ओफिसेज खुले हो एने ता ये सारा लिब्रलाइजेशन दाई नतीज है क्यों इत्ते आके काम कार रहे है जड़ी टिक टॉक बैन होगी है होनो तो तो टिक टॉक दे ओफिस भी ता इंडिया देवेच सीगे मालों टिक टॉक के नहीं चाल दी सीता एव थो थोड़ी सामने नजर आदे अजकल नेक्स अपने कोल आजान दा है व्याज दरांदास तंतर निर्दारन फ्री डिटर्मिनेशन ओफ इंटरस्ट रेट मतलग के लिब्रलाइजेशन इन बैंकिंग सिस्टम क्योंकि व्याज किते निर्दारत होनी है बैंक का देवेच हो देखो की होंदा मैं थानों वेरे सिस्टम समझानी है वैसे मैं थाननों बैंक वाले लेसंच करवा चुकी हैं सेंट्रल बैंक ते कमर्शियल बैंक वाले की रिजरब बैंक पहलना रेट आफ इंटरस्ट निर्दारत कर देंदा है ओधे कॉर्डिंगली जड़े कमर्शियल पहले का अवधे इंटरस्ट रेट निर्दारत कर देगा ते उस इंटरस्ट रेट इसाननों लोन वगारा जड़िया देंदे है गया मतलब बैंक अणों भी जादी देदी गई यानि पहला तर जहरा बैंक ने एक रेट आफ इंटरस्ट निर्दारत करति जिन्नों बैंकरne किया जाना था बैंक का किया जाना थीक है तहूंब BANK आने खोददिये जा धी हरे एक BANK दी आप धी डिरेट ओ इंडरेस्ट होँदिया तुसि जिनने भी BANKS देख लोगे तुस देख लो 마ी प्राइवेट BANK किनने है गई ICIC और गертв है ऐसे प्राइवेट आधे कॉरिंग देना लने आप पांत उसी अक्रिकल्चर सेक्टर दे विच काम करना या तुसी इंडस्ट्रीच इंवईस्ट मेंट करने ता लोन आना पहंदा ना करजा लाना पहंदा तफिर बैंक का नूव छोड़ दे दिती गई इसी आधे कॉर्डिंग ली चल लन दी या सीजन्स लेंदी ठीक है बेटे ता विती खेतर वेच वी इस तरीके नाल लिबरलाइजेशन जेड़ी सी आगी सी उस्त बाद आगया बेटे अपने को ले टेक्स रेफार्म्स बेट टेक्स वेच वाला खेतर सीगा उन्दे वेच लिबरलाइजेशन की में आई सी ता 1990 दे बाद तों व्यक्तिकत आमदंते लगाएगे करांदी दार वेच निरंतर कमी किती गई मतलब इंकम टेक्स वेच कमी किती गई इंकम टेक्स वेच कमी करन दा कारण की सी कि जे उच्चे कर हुन्दे सी न उन्दे करन करांदी चोरी हुन्दी सी लोग की आपदी आमदंनों चुपांदे सी दस दे निसी ताकि टेक्स ना देना पवेशान नू ते होन एक व्यापक रूपनार सविकार कीता जना दा है कि जे कर करांदी जरा उच्चिया ना होन आप पॉइंट समझन वाल है जे टेक्स जाधा नहीं होगा एदा मतलब किया सी जाधा बच्चत कार सकते जे टेक्स जाधा नहीं होगा सानों टेक्स दे रूप वेचे सरकार मों पैसा ज़ादा नहीं देना पाऊगा तो साथी कोले बच्चत हो सकतिया ना ने साथी कोले बच्चत होगी तो लोक अपनी इच्छा नाल अपनी आम्दन दा विवरन दे दिन दे दे दिन दे टेक्स दे फेर मतलब जड़े होल एड़ेड़ एक जवी निगम कारेगें थी आया निगम कारूंदर लाब ते लगदाया प्रॉफिट ते लगदाया फर्मानु देना पएंदे तर मतलब जिन्नियां वी टेक्स दियां तरहां सी न गवर्मेंट ने पर तक आपर तक कार्ड या इनडरेक्ट लेक्यान दी ताकि उत्पाद अन्नू वदाया जा सके बिते लिब्रलाइजेशन विच आप एक पॉइंट ओर करांगे भी एक ओर केड़ा मैथड सरकार ने अपनाया सी लिब्रलाइजेशन वदारी करन कार देत्ता सी तो अनू पता कि 91 तो पाहलना की सी गा कि असी जड़ समान भारो मंगोन दे सी न तो सरकार दी से ट्राटजी ए सी गी कि बारों मं गौन दी जगा ते देश दे वेची ओदे नालदा ओदे वर्गा समान जड़ा बनाया जावे ताकि सानु बारों नाम गौना पवे यसी इंडिपेंडेंट हो ये लेकिन चड़ी उधारी करन दी निती सी ना ओदे वेच ये चड़ी से ट्रैटरजी चेंज होगी कि सगोदी अगयाट पबंदियां जिनियां भी सी कौन्टिटेव रिस्ट्रैक्शन मेने किना समान मंगान है यह पे जना टाइप है वह सारी इस्ट्रिक्शन चाक देती हैं गहीं सी गियां ती कस्टम ड्यूटी लग दी सी थो नों पता ना जिदो बार्डले मुलक तो गा सकदेगे या लाइसेंस लेना पांदा है तो सब खतम कार देता गया इनना सार्यां दे खतम हुण करके ता तुसी देख्या नी हार था ते इंडिया चाइनीज माल प्या हुए है जे ए लिब्रलाइजेशन होई सी ता ही बार ला समान अपनू इंडिया देवेच एननी लेबल होंदा है बेटे ठीक है ता इस तरीके ना ट्रेड पॉल सी नो भी लिब्रल कीता गया सी ना ए सार्यां चीज़ां तुसी याद करने आने लिब्रलाइजेशन ना मीनिंग करके ते लिब्रलाइजेशन वास्ते गर्मेंड ने केड़े मैथर्ड अपनाई सी कि आ सकता है ओक क्वेशन की है चलो थानों में दस्तियां हंजी मेटे तोसी होने दो वर्ड्स थानों में दस्तियां लिब्रलाइजेशन थे लेजी फेरी पॉलसी इनना चीक मतलब तोसी इननों मिक्स नहीं कार देना एदा की मतलब अधा उधारी करन हो गया इस तंतर बज जार दी नितियां मा फरकिया दुमां देवेच लिब्रलाइजेशन देवेचे सिरकार इंटर्फेरेंस ता बंद कर दिया मालो लेकिन मतलब कंट्रोल प्राइवेट जड़ा सेक्टर उन्हों इंपॉर्टेंस दे दिया ठीक है उत पाधन करन दी जाजत दे दिया खोल दे दिया टर्म सौकियां कर दिया लेकिन जड़ी लेजी फेरी है ना ओदे वेच की है सरकार दी बिल्कुल भी कोई दखलन दा जी नहीं होंदी उन्दा सिर्फ कोई रोल होंदा कि ओ सिर्फ देश दी बार ले हमलेयां तो राखी करना ली होंदी है बस दैट सौन की उत्तादन करने कि ना करने किमे करने कित्धों करने कि नाल करने गुवर्मेंट कोई डिसाइड ने कर दी होंदी है लेकिन लिबरालाइजेशन है था प्राइवेट सेक्टर उन्नों इंपॉर्टेंस डे रही है लेकिन नादी नाद अजादी भी देंदी है ठीक है ति उन्दे वेचे कुछ नियम कनून अदा पालन भी कर दी है लाइसेंस वगएरा थोड़ा काट कार देंदी है लेकिन लेजी फेरिच की है ओ सिर्फ एक रात दे पैरेदार वंगू जड़ है देश दी सिर्फ रख्या कर वेचे ही जड़ा रोल अदा कर दी है और किसी तरह दावी निर्ना सरकार नहीं लेंदी है कि इस तंतर बजार दी नीती देवेच ठीक है तो तुसी दुआ चे फरक समझ लेना है कि एदे वेच ता गौर्मेंट जड़ी है ना ओ बहुत इंटरफेर नहीं कर दी लेकिन फिर वी जड़ी है ओ डिसीजन मेकिंग हजे भी हुन दिया लेकिन लेजी फिर देवेच कोई भी डिसीजन हो नहीं लेन दी हैगी तो ओके बेटे उमीद कर दिया थानू आज दा टापिक समझ आ गया होगा तुसी बड़े त्यानल पूरी वीडियो नू देखना है समझना सुन एक तो दो बारी सुननी पावे थामी सुनने आजे क्योंकि बहुत ही इंपार्टन टापिक है एंड इस शोर दैट कि एकनॉमिक रिफार्म से विचो थानू क्वेश्चन जड़ाओ फाइनल एक्जाम दे विचो आणा ही आणा है गया ओके बेटे बाई देन टेक केर सी पुलना